नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में, जहां हम आज की क्लास में चैप्टर नंबर थ्री के part 2 पर चर्चा करेंगे। इससे पहले इस चैप्टर के भाग एक में हमने यह पढ़ा था कि दिल्ली सल्तनत के बाद भारत में क्षेत्रीय शक्तियों का उदय कैसे हुआ, जहां हमने मालवा के बारे में, जौनपुर के बारे में और बंगाल के बारे में इसके पिछले भाग में पढ़ लिया था। तो यदि आपने इस चैप्टर के भाग एक की वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले उसको ज़रूर देखिए और किताब से ज़रूर उस चीज़ को पढ़िए, ताकि चैप्टर में आगे आपको समझने में आसानी हो। इसके साथ साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल से ज़रूर जुड़ें। आज की क्लास में जो हम पढ़ेंगे वो सबसे पहले हम पढ़ेंगे असम को। असम में हम कामटा, अ, कमाटा कामरूप और अहोम साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद उड़ीसा के बारे में पढ़ेंगे। तो देखो, असम को पढ़ने से पहले हम असम की ज्योग्राफी को पढ़ते हैं। तो देखो, जब आप असम को भौगोलिक स्तर पर पढ़ेंगे, असम की ज्योग्राफी को पढ़ोगे, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर पश्चिम में करातोया नदी थी, इसके साथ साथ ब्रह्मपुत्र की घाटी, मिशमी की पहाड़ियाँ और पटकाई बूम की पहाड़ियाँ, यहाँ पर शुरुआत में ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो अगर आप बात करेंगे, अ, आसाम की, तो पश्चिम में कारतोया नदी है यहाँ पर, इसके साथ साथ यहाँ पर ब्रह्मपुत्र की घाटी है, मिशमी की पहाड़ियाँ हैं, पटकाई बूम की पहाड़ियाँ हैं। इसके साथ साथ इसकी जो पूर्व की सीमा है, यानी कि ईस्ट के तरफ की जो इसकी बाउंड्री है, वो बर्मा राज्य से मिलती है। बर्मा को आज बया-, म्यांमार के नाम से हम जानते हैं। तो आज का जो म्यांमार देश है उसे पहले बर्मा कहा जाता था। तेरहवीं से पंद्रहवीं सदी की अगर बात करें तो असम के अंदर चूटिया, अहोम, कोच, दिमासा, त्रिपुरी, मणिपुरी, खासी और जयंतिया जैसी राज व्यवस्थाएं विद्यमान थीं। तो यानी कि जब आप असम की ज्योग्राफी देखते हो तो असम में करातोया नदी, ब्रह्मपुत्र की घाटी, मिशमी की पहाड़ियाँ, पटकाई बूम की पहाड़ियाँ, ये पूरा इलाका असम कहलाता था। पूरब में इसकी सीमा मर-, बर्मा से मिलती थी, जिसे आज म्यांमार के नाम से जानते हैं। थर्टीन टू फिफ्टीन सेंचुरी की अगर आप बात करोगे तो असम में चूटिया, अहोम, कोच, दिमासा, त्रिपुरी, मणिपुर, खासिया जैसी क्या थी जनजातियाँ रहती थीं। इसमें जो सबसे शक्तिशाली जनजातियाँ थी वो थी चूटिया और अहोम, जिनके बारे में इसमें बताया जाएगा। इसके अलावा अगर आप बात करोगे तो यहाँ पर एक क्षेत्र है कमाटा कामरूप। तो जब आप कमाटा राज्य की बात करोगे तो कमाटा राज्य ब्रह्मपुत्र घाटी में स्थित था और जो आज का भूटान है, कूच बिहार का एरिया है, मेमनसिंह का एरिया है, गारो की पहाड़ियाँ हैं, ये सब इस कमाटा राज्य में शामिल थीं। कमाटा राज्य की जो राजधानी थी वो थी कामरूप, इसलिए इसे हम कमाटा कामरूप साम्राज्य पढ़ते हैं। तो आज का जो भूटान है, कूच बिहार है, मेमनसिंह, गारो की पहाड़ियों के जो क्षेत्र हैं, ये सभी क्षेत्र कमाटा राज्य के अंतर्गत आते थे। और इसकी राजधानी किसे बनाया गया था? कमाटा को। कमाटा की बात करें, सॉरी, इसकी राजधानी बनाया गया था कामरूप को। कामरूप की बात करें तो आज का जो उत्तरी गुवाहाटी का क्षेत्र है ये कामरूप के रूप में जाना जाता था।
और कामरूप को राजधानी कब बनाया गया था कमाटा की? राय संध्या के काल में। राय संध्या का जो टाइम पीरियड था वो था 1250 से लेके 1270 के बीच में। आगे हम बात करें अगर हम कमाटा कामरूप राज्य की, तो कमाटा कामरूप राज्य पर दिल्ली सल्तनत के राजाओं ने कई बार आक्रमण किए, लेकिन हमेशा उन्हें सफलता नहीं मिली। फॉर एग्जाम्पल मोहम्मद गौरी का एक सेनापति था बख्तियार खिलजी। तो मोहम्मद गौरी के सेनापति बख्तियार खिलजी ने 1206 में कामरूप पर आक्रमण किया, लेकिन उसके लिए अभियान त्रासदी साबित हुआ, उसके बहुत सारे सैनिक इस अभियान में मारे गए। 1227 में सुल्तान गियासुद्दीन इवाज ने कामरूप पर अधिकार करने का प्रयास किया, लेकिन वो भी हार गया और इसको हराया कमाटा कामरूप के राजा राय पृथु ने। आगे चलकर दिल्ली सल्तनत में आपने इल्तुतमिश के बारे में पढ़ा था, तो इल्तुतमिश का जो पुत्र था नसरुद्दीन महमूद, ये यहाँ पर आया, इसने सोचा मैं कमाटा कामरूप को हरा दूं और ये थोड़ा सक्सेस भी हुआ, इसने राजा राय पृथु को हरा दिया। यानी कि पहले मोहम्मद गौरी का सेनापति बख्तियार खिलजी आया, ये हार गया, गियासुद्दीन इवाज आया, ये हार गया, लेकिन नसरुद्दीन महमूद पहली बार जीत गया। लेकिन आगे चलकर जब दिल्ली सल्तनत कमजोर हुई तो फिर से ये क्षेत्र स्वतंत्र हो गया। फिर उसके बाद मलिक युजबेक ने 1255 में सोचा मैं इस क्षेत्र पर आक्रमण कर दूं, बट वो भी हार गया। तो इससे आपको पता चलता है कि कमाटा कामरूप कोई छोटा मोटा क्षेत्र नहीं था, इसकी जो भौगोलिक स्थिति थी वही इसकी रक्षा करती थी, तो इसे जीतना आसान नहीं था। आक्रमण इस पर कई बार हुए, लेकिन ज़्यादातर इसकी जीत हासिल हुई और एक बार ये सिर्फ और सिर्फ हारा है नसरुद्दीन महमूद के हाथों। आगे अगर हम बात करें तो कामरूप की जो लड़ाई होती थी वो अपने पास के अहोम राजाओं से होती थी। तो कामरूप राज्य सदैव अहोम योजनाओं का शिकार होता था, तो अहोम लोग इन पर आक्रमण करते थे और कमाटा कामरूप पर कई बार वो कंट्रोल भी कर लेते थे, क्योंकि अहोम ना कमाटा कामरूप वालों से ज़्यादा शक्तिशाली थे। तो जैसे कमा कमाटा के राजा थे सिद्धू राय, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कमाटा के शासक से सिंधु राय, इनके विरुद्ध अहोम राजा था जिनका नाम था सुकाफा। इन्होंने क्या करा, सुकाफा और सिंधु राय का युद्ध हुआ जिसमें सुकाफा जीत गया। इस प्रकार से अहोम ने कमाटा कामरूप पर कंट्रोल कर लिया। सिंधु राय ने सुकाफा की अधीनता भी स्वीकार कर ली। इसके साथ ही साथ लेकिन जब उसके बाद नया राजा आया प्रताप ध्वज, तो देखो सिंधु राय को किसने आया, सुकाफा ने हरा दिया। अब सिंधु राय के बाद जब नया राजा आया प्रताप ध्वज, तो प्रताप ध्वज ने अहोम राजाओं को नजराना देना बंद कर दिया। यानी कि साल के जो पैसे सेट हुए थे कि भाई इतने पैसा आपको हमें देना ही देना, नजराना इतने देना ही देना, वो उसने बंद कर दिया। परिणामस्वरूप फिर से युद्ध हुआ, फिर युद्ध हुआ तो प्रताप ध्वज हार गया और अब के बाद प्रताप ध्वज हारा भी और उसे अपनी पुत्री रजनी का विवाह भी करना पड़ा। किसके साथ? सुखांगफा के साथ। ठीक है भाई, हारा भी और अपनी पुत्री का विवाह भी करना पड़ा। तो इससे पता चलता है कि अहोम राजा इनसे ज़्यादा शक्तिशाली थे। चौदहवीं सदी में कमाटा राज्य की एक महत्वपूर्ण विशेषता ये रही कि यहाँ पर एक बहुत बड़ा विद्रोह हुआ। इसे हम भुयान सरदारों का विद्रोह कहते हैं। भुयान सरदारों की बात करें तो इन्होंने देखा कमाटा कामरूप में अस्थिरता चल रही है, उत्तराधिकार को लेकर संघर्ष चल रहा है। तो भुयानों ने सोचा भाई कि हम क्या करें, इस क्षेत्र पर कंट्रोल कर लेते हैं। ऐसे में दो भाई थे जिनका नाम था धर्म नारायण और दुर्लभ नारायण। इनके बीच में इस चीज़ को लड़ाई हुई कि उत्तराधिकार किसको मिलेगा, यानी कि राजा कौन बनेगा। ऐसे में भुयान सरदारों ने विद्रोह कर दिया और इन्होंने सत्ता हासिल कर ली।
आगे चलकर 1480 से लेकर 1498 के बीच में खयान वंश सबसे शक्तिशाली शासक होगा यहाँ का, और इस क्षेत्र पर यह लंबे समय तक शासन करेगा। तो कमाटा कामरूप के बारे में मान लो आपको टिप्पणी करने के लिए आ जाए तो आप बताओगे पहले इसकी भौगोलिक स्थिति, फिर आप बताओगे आज का जो भूटान है, कूच बिहार है, मैमनसिंह, गारो की पहाड़ी इसमें शामिल थे। इसकी राजधानी क्या थी? उत्तरी गुवाहाटी, जिसे आज का उस समय कामरूप के नाम से जाना जाता था। मोहम्मद गौरी के सेनापति बख्तियार खिलजी ने इस पर आक्रमण किया। आगे चलकर गयासुद्दीन इवान ने आक्रमण किया, बट ये सब चीज़ सफल नहीं हुए। इल्तुतमिश का पुत्र नसीरुद्दीन था, उसने इसे हराया था। आगे चलकर अहोम राजाओं से इनके युद्ध होते थे और अहोम राजा ज़्यादातर युद्ध को जीतते थे। ये बात आप कमाटा कामरूप के बारे में बताओगे। आगे इस चैप्टर में अहोम राजाओं के बारे में बताया, तो अहोम के बारे में थोड़ा सा आपने पढ़ ही लिया है, थोड़ा सा यहाँ पढ़ लेते हैं। अहोम की बात करें तो दक्षिण पूर्वी एशिया की एक कबीला था जिसका नाम था माओ शान, ऊपर मैंने हाईलाइट कर रखा है। तो दक्षिण पूर्वी एशिया में एक कबीला था जिसका नाम क्या था? माओ शान। उसी कबीले की एक शाखा थे अहोम। 1228 में इन्होंने बर्मा, जिसे आज म्यांमार के नाम से जानते हैं, वहाँ का एक क्षेत्र था मोगांग। इन सभी क्षेत्रों को छोड़कर, मोगांग को छोड़कर, यूनान को छोड़कर इन्होंने पूरे के पूरे क्षेत्र पर कब्जा कर लिया। आगे चलकर इन्होंने क्या करा, एक राजधानी बनाई जिसका नाम था चारागुआ। माओशान कबीले का जो पहला राजा था उसका नाम था सुकाफा। तो सबसे पहली बात यह है कि अहोम जो अहोम का संबंध है वो कौन से कबीले से था? माओशान से था। दूसरी बात यह, इन्होंने अपनी राजधानी किसको बनाया? चरागुआ को। इसके साथ साथ माओशान की बात करें तो इसका पहला राजा कौन था? सुकाफा था। पहला अहोम शासक यही था। इसने चूटियों, मोरान, बोरंगियों और जो नागा जनजाति थी इन सबको अपने कंट्रोल में कर लिया। किसने? जो यहाँ का पहला राजा बना था जिसका नाम था सुकाफा। उसके बाद उसका पुत्र राजा बना जिसका नाम था सुत्युफा। ठीक है भाई, उसने कचारियों को हराया और अपने क्षेत्र को आगे बढ़ा दिया। जो ये राजा था सुखांगफा, इसके अधीन अहोम शासक शक्तिशाली राजा बन गए। उन्होंने पूरे के पूरे ब्रह्मपुत्र घाटी को अपने कंट्रोल में कर लिया। लेकिन जब इसकी मृत्यु हो गई सुकांगफा की, तो एक ना खालीपन पैदा हो गया और अहोम राज्य तीन बार बिना राजा के ही चला। तेरह सौ चौंसठ से उनहत्तर तक, छिहत्तर से अस्सी तक और 89 से 97 तक। तब इस समय यहाँ पर कोई भी राजा नहीं था। तो इस प्रकार से अहोम जो शासन है, यहाँ पर भी अस्थिरता हुई, यहाँ पर भी विद्रोह हुआ, कचारियों का विद्रोह हुआ, नागों का विद्रोह हुआ। अहोम शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण पहलू था बिस्वा सिंधा। तो बिस्वा सिंधा ने क्या करा, कोचों के खिलाफ संघर्ष किया। कोच शासक नारायण और उसके सेनापति चिलाराय ने अहोम सत्ता का तख्ता पलट किया और खुद सत्ता हासिल करने की कोशिश करी। अहोम राजनीति की अगर सबसे बड़ी विशेषता करें तो कुलीन वर्ग का दबदबा था। मूल सलाहकार जो सुकाफा के साथ आए थे उसका नाम था बुरागोहीन और बरागोहीन। यानी कि जब आप अहोम राजनीति पढ़ोगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि राजा किससे परामर्श लेता था, तो राजा अपने कुलीनों से परामर्श लेता था, अपने अमीरों से परामर्श लेता था, विश्वास पात्रों से परामर्श लेता था। तो ऐसे में जो सुकाफा राजा था वो अपने साथ दो व्यक्तियों को लेकर आया था जिसका नाम था बुरागोहीन और बरागोहीन।
बाद में जब नया राजा बना सीहुमांग, तो इसने क्या करा, बड़ा पात्र गोहिन को शामिल कर लिया। आगे चलकर पात्र मंत्री निर्माण किए गए, पांच मंत्री, यानी कि इसमें तीन का पद यह माना गया कि भाई उसके वंशानुगत होगा, यानी कि उसके बाद उसका बेटा, उसके बाद उसका बेटा, और दो लोग अलग से चुने जाएंगे। अहोम राजाओं की सेना में सबसे बड़ा समुदाय था पायक। पायक मतलब होते हैं पैदल सैनिक। तो कोई भी क्षेत्र जब भी आगे बढ़ सकता है जब उसकी सैनिक प्रणाली बहुत अच्छी हो। तो जब आप अहोम राजाओं के बारे में बताओगे तो पहले उसका क्षेत्र बताओगे, उसके राजाओं के नाम बताओगे, उसके बाद कुलीन वर्ग के बारे में बताओगे और फिर पायक के बारे में बताओगे। ये सब क्वेश्चन ना टिप्पणी करने के लिए ही आएंगे, बड़ा क्वेश्चन इसमें से कुछ भी नहीं आएगा। आगे हम बात कर रहे हैं ओडिशा की। तो उड़ीसा की बात करें तो जब दिल्ली सल्तनत में तुर्कों का आक्रमण हो रहा था उस समय उड़ीसा में गंग शासकों का शासन चल रहा था। तो जिस समय तुर्कों का आक्रमण दिल्ली सल्तनत में हुआ उस समय उड़ीसा में किसका शासन था? गंग राजाओं का। जैसा कि एक किताब है जिसका नाम है तबाकात ए नासरी, इस किताब में बताया गया है कि बख्तियार खिलजी ने मोहम्मद और अहमद भाइयों को जाजनगर पर ठीक अपनी मृत्यु से पूर्व आक्रमण करने के लिए भेजा था। तो जाजनगर को ही आज उड़ीसा के नाम से जाना जाता है। तो तबाकात ए नासरी किताब में लिखा है कि बख्तियार खिलजी ने दो भाइयों को यहाँ भेजा था, एक का नाम था मोहम्मद और एक का नाम था अहमद। इनसे कहा जाओ भाई तुम जाजनगर पर आक्रमण कर दो। इस समय जाजनगर का राजा था राजा रा, राजा राजा तृतीय। अगला आक्रमण गयासुद्दीन इवाज के नेतृत्व में हुआ। तबाकात ए नासरी किताब में बताया गया कि इवाज को सफलता मिली है, लेकिन जब आप चाटेश्वर अभिलेख पढ़ोगे तो पता चलेगा अनंग भीम तृतीय जीत गया था और इवाज हार गया था। नरसिंहम वन जब यहाँ का राजा बना फिर उसे भी आक्रमण का सामना करना पड़ा। नरसिंहम प्रथम के समय मिदनापुर, हावड़ा, हुगली तक ये क्षेत्र फैला हुआ था। कौन सा क्षेत्र? उड़ीसा। उस समय इसे किस नाम से जाना जा रहा है? उस समय इसे जाजनगर के नाम से जाना जा रहा है। आगे चलकर यहाँ का एक और राजा बनेगा भानुदेव तृतीय। तो भानुदेव तृतीय के शासनकाल से ही गंगा राजाओं की शक्ति जो है कमजोर होने लगी। इस अवसर का लाभ उठाते हुए पड़ोसी राज्यों ने उड़ीसा पर आक्रमण कर दिया। तो सीधी सी बात है, जब भी कहीं का शासन कमजोर होगा तो आसपास के लोग क्या करेंगे, उस क्षेत्र पर आक्रमण करेंगे ही करेंगे। सन तेरह सौ तिरपन में शमसुद्दीन इलियास ने चिल्का झील को पार करते हुए जाजनगर को लूटा, इस क्षेत्र को हरा दिया और बड़े पैमाने पर फिर दिल्ली, विजयनगर, जौनपुर, बहमनी राजाओं ने भी उड़ीसा में बार बार लूटपाट की। आगे चलकर भानुदेव चतुर्थ राजा बना, लेकिन उसका मंत्री जो था कपिलेंद्र, उसने तख्ता पलट किया और उड़ीसा के राज पर बैठ गया। यानी कि जब ये राजा बना ना कपिलेंद्र, तो इसने गजपति शासन की नींव डाली और फिर ये थोड़े से शक्तिशाली भी था कपिलेंद्र। इसने बंगाल के शासक नसीरुद्दीन को हराया और गौडेश्वर की उपाधि धारण करी। फिर इसने राजा मुंद्री के राज्य को भी जीत लिया। फिर इसने विजयनगर के शासक सलुआ नरसिंह को भी हराया। तो इस प्रकार से जो ये राजा बना कपिलेंद्र, इसके समय पर उड़ीसा कहीं ना कहीं थोड़ा सा पहले के मुकाबले पावरफुल हुआ। तो कुल मिलाकर उड़ीसा की बात करें तो ये भी प्रसारवादी निधियों और फिर आंतरिक संघर्षों का क्या था, गवाह बना। तो चाहे कामाटाटू का, कमाटा कामरूप के बारे में पूछ ले आपसे, उड़ीसा या गजपति शासकों के बारे में पूछा जाए या अहोम राजा के बारे में पूछा जाए, तो इनके सब के बारे में आपको थोड़ा थोड़ा बताना पड़ेगा। तो इस चैप्टर की अगर बात करें तो इस चैप्टर में छोटी छोटी क्षेत्रीय शक्तियाँ दी गई हैं, ये थोड़ी सी टिपिकल हो जाती है क्योंकि फैक्ट बहुत सारे हो जाते हैं। तो पहला, दूसरा, तीसरा चैप्टर जब आप पढ़ोगे तो इसमें से ज़्यादा चीज़ें एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट नहीं है, बट नॉलेज के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब हम चौथा चैप्टर शुरू करेंगे विजयनगर साम्राज्य, तो वहाँ से जो क्वेश्चन है वो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन बनेंगे। बट अभी इस चैप्टर में थोड़ी थोड़ी चीज़ें रह रही हैं, मैं आपको बता देता हूँ समराइज। जैसे कि कश्मीर, तो कश्मीर की बात करोगे तो आपको पता है कश्मीर में पीर पंजाल की पर्वत श्रेणियाँ हैं, किश्तवाड़ की घाटियाँ हैं। इसकी बात करें तो हिमालय पर्वत की श्रृंखलाओं से ढका हुआ है, धरती का स्वर्ग कश्मीर को कहा जाता है। सिंधु, झेलम और इसकी सहायक नदियाँ इस क्षेत्र में आती हैं। कछारी भूमि है, काफ़ी मात्रा में यहाँ खेती होती है। कश्मीर घाटी के पर्वतों से घिरे होने के कारण यहाँ पर कुछ दर्रे हैं, जैसे जोजिला दर्रा, बनिहाल दर्रा, बुंदेल दर्रा, पीर पंजाल दर्रा, तोशा मैदान दर्रा। दर्रे वो होते हैं जो पहाड़ों के बीच में छोटे छोटे क्षेत्र होते हैं जहाँ से लोग बाग आवाजाही करते हैं। तो ऐसे में इन दर्रों का सामाजिक आर्थिक महत्व बहुत ज़्यादा है। तेरहवीं सदी में बात की जाए तो कश्मीर एक स्वतंत्र राजा था, स्वतंत्र राज्य था और यहाँ का हिंदू राजा था राजा जगदेव। तो तेरहवीं सदी में कश्मीर एक स्वतंत्र राज था, लेकिन यहाँ का राजा जो था जगदेव, ये एक कमज़ोर राजा था। तो उसके शासन के दौरान सामंती समुदायों ने विद्रोह कर दिया और यहाँ से राजा देव को हटा दिया और रामदेव जैसे उत्तराधिकारी अपनी शक्ति को बनाए ना रख सके। तो जब रामदेव मर गया तो यहाँ का एक सामंत जिसका नाम था सिंहदेव, सिंहदेव यहाँ का राजा बन जाता है, लेकिन उसका वंश भी ज़्यादा दिनों तक नहीं चल पाता है। महमूद गजनवी 1015 और 1021 में दो बार कश्मीर पर आक्रमण करेगा, लेकिन वो यहाँ की पहाड़ियों को पार नहीं कर पाएगा। कश्मीर को ये लगता था कि भाई कभी भी आक्रमणकारी इन ऊंची ऊंची पहाड़ियों को पार नहीं कर सकते हैं, लेकिन 1320 में इस मान्यता को तोड़ दिया गया जब एक सेनापति आया दुलाचा, उसने इस क्षेत्र पर आक्रमण किया और इसे हरा भी दिया और यहाँ की संपत्ति को लूटा, लेकिन भयंकर तूफान की वजह से बनिहाल दर्रे में उसकी मृत्यु हो गई। इस आक्रमण के बहुत गहरे प्रभाव हुए, यानी कश्मीर में पहला आक्रमण सफल आक्रमण कब हुआ? 1320 में। इस आक्रमण का प्रभाव यह हुआ कि कश्मीर में मुस्लिम शासन की स्थापना हुई। राजा सहदेव ने मंगोल समस्या का समाधान किया था, लेकिन भयंकर तबाही की वजह से कश्मीर की जनता में असंतोष बढ़ रहा था। लद्दाख का एक भौटा राजकुमार था रिंचन, वो इस क्षेत्र में आता है और रिंचन क्या करता है, राजा बन जाता है। बट जो ये रिंचन होता है ना, ये धीरे धीरे करके इस्लाम स्वीकार कर लेता है और फिर अपना नाम रख लेता है सुल्तान सदरुद्दीन। यानी कि जो रिंचन था पहले हिंदू था, कश्मीर में आता है, इस्लाम धर्म अपना लेता है, फिर सुल्तान सदरुद्दीन की उपाधि ले लेता है। उसकी फिर हत्या कर दी जाती है थोड़े दिनों बाद, अराजकता की स्थिति बनती है। शमशुद्दीन प्रथम वहाँ का फिर नया राजा बनता है और मीर वंश की स्थापना करता है।
कश्मीर को जो मजबूती का आधार दिया है वो शहाबुद्दीन ने दिया है। तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया तो उसने फौलाद बहादुर और जैनुद्दीन को कश्मीर के सुल्तान सिकंदर के पास दूत बनाकर भेजा। तो कश्मीर की सत्ता की बात की जाए तो कश्मीर की सत्ता जो शुरुआत हुई खराब होनी वो 1320 से हुई, जब उसमें वहाँ पर आक्रमण हुआ और उस क्षेत्र को लूट लिया गया। आगे जब सैयद शासन वंश चल रहा था तो दिल्ली के सुल्तानों और कश्मीर के शासकों के बीच में कभी कोई संघर्ष नहीं हुआ सैयद वंश के दौरान। लेकिन जब बहलोल लोदी शासन में आया तो कश्मीर और दिल्ली के बीच संबंध तनावपूर्ण हो गए। जैसे कि तबाकात अकबरी पढ़ोगे आप तो वहाँ हैदर शाह की मृत्यु के बाद उत्तराधिकार को लेकर संघर्ष होंगे और बहलोल लोदी इस चीज़ का फायदा उठाना चाहेगा। तो कश्मीर की बात करें तो कश्मीर में फिर आगे चलकर वही उत्तराधिकार के संघर्ष होंगे, शासकों के आक्रमण होंगे और कश्मीर में हलचल पैदा हो जाएगी। इसी प्रकार से आगे राजपुताना राज्यों के बारे में लिखा है। तो भारत के वर्तमान में उत्तर पश्चिम के क्षेत्र राजस्थान की बात करो, गुजरात की बात करो, पंजाब के कुछ भाग करो, ये वो क्षेत्र है जहाँ राजपूतों का शासन था। थार का विशाल रेगिस्तान है, यहाँ पर बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर के क्षेत्र आते हैं। इसके अलावा डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़, रणथंभौर जैसे प्रसिद्ध मेवाड़ राज्य रहे हैं यहाँ पर। राजपूतों की बात की जाए तो राजपूत पहले क्या थे, कबीलाई राजतंत्र में विश्वास करते थे, कबीलाई रूप से जीते थे। भूल, मीना, भील, मीना, मेड़, जाट यहाँ की स्थानीय जनजातियाँ थीं। भीलों की प्रमुखता मेवाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ के राज्यों में थी, जबकि जो मीना लोग थे ये लोग मेड़ थे तथा जाट जो थे जयपुर, जोधपुर और बीकानेर में प्रमुख थे। जैसलमेर में एक और जनजाति थी जिसका नाम था भाटी। तो ये जो भाटी थे पंजाब में सतलुज नदी के मैदान से आए थे और ऐसी जाटों में एक जनजाति थी सिसोदिया, जो दक्षिण भारत में नर्मदा घाटी से आए थे। तो मध्य तो ये तो इनकी जनजातियों के नाम हो गए, भील, मीना, मेड़, जाट, सिसोदिया, भाटी। मध्य भारत में स्थित नरवर से कछवाहा आए थे। जो कछवाहा जो आपने जोधाबाई के बारे में सुना होगा, उनके पिता बीकानेर के राठौड़ कन्नौज क्षेत्र से थे। राजपूतों के विस्थापन में कुछ महत्वपूर्ण प्रवृत्तियों का हमें संकेत मिलता है। राजपूतों की सबसे बड़ी बात रही कि उत्तराधिकार को लेकर संघर्ष रहे और ये आपस में ही लड़ते रहे, इसलिए ये क्षेत्रीय शक्ति कभी भी एक बड़ी शक्ति नहीं बन पाई। शक्ति के प्रदर्शन पर इन्होंने किलों का निर्माण किया, सामाजिक धार्मिक कार्य किए, विस्थापित जातियों पर मस्तक पर तिलक लगाने की परंपरा शुरू करी राजपूतों ने। तो मस्तक पर तिलक लगाने की परंपरा का मतलब ये था कि जो बंदा तिलक लगा रहा है वो साधारण जनता है और जिसको तिलक लगाया जा रहा है वो वहाँ का राजा होगा, वो वहाँ का रक्षक होगा। तिलक लगाने की परंपरा नहीं होगी, जो राजा तिलक नहीं लगवाएगा जनता से तो ये उसे जनता राजा मानेगी नहीं। तो तिलक लगाने की यहाँ पर एक परंपरा शुरू हुई। इसके साथ साथ राजा को जो दान दिया जाता था उसे भोग कहा जाता था। इस प्रकार से राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि समझा गया कहाँ, राजपुताना में। गुहिल और सिसोदिया की बात करें तो उत्तर पश्चिम क्षेत्र में जो सबसे शक्तिशाली राज्य हुआ वो था मेवाड़। मेवाड़ का नाम आपने सुना ही होगा। तो थर्टीन सेंचुरी में जैत्र सिंह ने गुहिल शक्ति को सुदृढ़ किया और तुर्कों के आक्रमण का सामना करने में असफल रहा और तुर्क लोगों ने इस क्षेत्र को जीत लिया।
अलाउद्दीन खिलजी ने राणा रतन सिंह को हराया, 1303 में मेवाड़ पर अधिकार कर लिया। चौदहवीं सदी के दौरान मेवाड़ में आंतरिक कलह रही, जिसके फलस्वरूप एक सिसोदिया राजा थे जिनका नाम था हमीर। इन्होंने मेवाड़ पर जीत हासिल कर ली और मेवाड़ में सिसोदिया राजवंश की नींव पड़ गई। आगे चलकर अजमेर, जहाजपुर, मंडलगढ़, छापौन, बूंदी, नागौर, जालौर, संभर, ये सारे क्षेत्र कंप्लीट हो गए। और फिर एक राजा आए राणा कुंभा। राणा कुंभा के टाइम पीरियड पर राजपूतों की जो शक्ति इस क्षेत्र में थी, सिसोदिया शक्ति थी, वो चरमोत्कर्ष पर आ गई। राणा कुंभा किसी तरह राठौर पर नियंत्रण बनाए रखने में सफल हुआ, यानी कि राणा कुंभा और राठौरों के बीच में लड़ाई झगड़े होते रहते थे। राणा कुंभा ने मेवाड़ राज्य की सीमाओं को दूर दूर तक पहुंचाया और लगभग संपूर्ण राजस्थान उसके शासन के अधीन हो गया। उसने कोटा, बूंदी, आमेर, नरवर, दुर्गापुर, सांभर, नागौर, रणथंभौर, अजमेर सब पर अधिकार कर लिया। किसने? राणा कुंभा ने। राणा कुंभा का वध उसके पुत्र उदा के द्वारा कर दिया गया और फिर वो सिंहासन पर बैठ गया। तो ऐसा ही होता है भाई राष्ट्र शासन में, अपने भी बेटे जो होते हैं वही हमारे लिए कई बार क्या हो जाते हैं, शत्रु हो जाते हैं। वागड़ के गहलोतों का भी यही हाल है और मारवाड़ के राठौड़ों का भी यही हाल है। तो यहाँ पर छोटा छोटे इन सब के बारे में बताया गया है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप यहाँ के दो चार राजाओं के नाम याद करना चाहें तो कर सकते हैं। आगे चैप्टर में गुजरात और मालवा के बारे में बताया गया, लेकिन गुजरात के बारे में ज़्यादा नहीं बताया है क्योंकि इसके बारे में Chapter 2 में ही अच्छे से बता दिया गया है। और मालवा के बारे में हम इस चैप्टर में पहले ही पढ़ चुके हैं। तो ये जो यहाँ पर चैप्टर है वो पहले की सारी चीज़ें बताई जा रही है। इस चैप्टर में जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो ये आती है कि क्षेत्रीय राज्य की विशेषताएं क्या थी। इसके बाद ये चैप्टर खत्म हो जाता है। तो देखो क्षेत्रीय राज्य की अगर विशेषता बात करोगे तो हिंदू मुस्लिम के बीच में बैर भाव था। यहाँ पर अगर हम सल्तनत काल की बात करें तो हिंदू मुसलमानों के बीच में बैर भाव था। लेकिन अगर आप तेरहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी की बात करोगे तो इन आपसी संघर्ष और ज़्यादा बढ़े, झगड़े ज़्यादा बढ़े। जैसे लेकिन जो इतिहासकार हैं स्वार्ट्सबर्ग, वो इस बात का खंडन करते हैं। वो कहते हैं नहीं, हिंदू मुसलमानों के बीच में जो संघर्ष था वो संघर्ष देखा जाए तो ऊपरी तौर पर था, लेकिन अगर आप निचले तौर पर देखोगे तो जो मुस्लिम शासक हैं इसमें भी उच्च वर्ग पर हिंदू थे। कमाटा और अहोम राज्य के भी आए दिन युद्ध होते थे, वो तो हिंदू हिंदू थे। राजपूत आपस में लड़ते थे, वो तो हिंदू हिंदू थे। तो हम ये नहीं कह सकते कि हिंदू मुस्लिम की जो लड़ाई थी वो धर्म के आधार पर थी। हिंदू मुस्लिम की जो यहाँ पर लड़ाई थी माना जाता है राजनीतिक कारणों की वजह से थी। तो क्षेत्रीय राज्यों की पहली विशेषता यह है कि माना जाता है कि धर्म के आधार पर लड़ाई झगड़े होते थे, लेकिन अगर आप गहराई से अध्ययन करो इतिहास का तो आपको पता चलेगा कि ऐसा कुछ नहीं है, हिंदू हिंदू शासकों के बीच में भी लड़ाई होती थी, राजपूत राजा आपस में लड़ते रहते थे। तो इससे ये पता चलता है कि धर्म इतना ज़्यादा दबदबा नहीं था। इसके अलावा क्षेत्रीय राज्यों की दूसरी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि यहाँ पर सामंतशाही चलती थी। सामंतशाही का मतलब ये है कि एक व्यक्ति को ऊंचा पद दे दिया जाएगा और वो पूरे के पूरे क्षेत्र पर अपना क्या करेगा, कंट्रोल करेगा। इसके अलावा ये कई बार अपनी बड़ी बड़ी उपाधियां ले लेते थे, जैसे खाने आजम, खाने मुअज्जम, महापत्राधिक। तो इन क्षेत्र, इन्हें पता क्या करा जाता था, इन्हें ये कहा जाता था कि एक क्षेत्र ले लो और वहाँ से अपना टैक्स वसूलो। लेकिन धीरे धीरे करके ये वहाँ के अपने राजा बन जाते थे।
आगे अगर हम बात करें तो क्षेत्रीय राज्यों की तीसरी सबसे बड़ी विशेषता थी कि कुलीन वर्ग इसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता था। तो राजा कुलीन वर्ग से परामर्श लिए बिना कोई कार्य नहीं करता था। कई बार कुलीन वर्ग जो था ये किंग मेकर की भूमिका निभाते थे, यानी कि ये कई बार राजा की सत्ता की स्थापना करने में उनका साथ देते थे। चौथी बात यह थी कि उत्तराधिकार को लेकर यहाँ पर संघर्ष चलते रहते थे। उत्तराधिकार को लेकर कोई नियम नहीं था, कोई ये नहीं था कि पितृवंशिकता के हिसाब से राजा होंगे। यहाँ पर कई बार ये माना गया कि जो सत्ताएँ हैं वो उनके पुत्रों के द्वारा ही हटा दी गई। कई बार कुछ क्षेत्रों में उनके भाई राजा बने उनके मरने के बाद। तो उत्तराधिकार को लेकर लड़ाइयाँ रही हैं और राजा की वैधता को लेकर भी प्रश्न रहे। तो राजा अपनी वैधता कैसे हासिल करता है? तो राजा को अगर अपनी वैधता हासिल करनी है तो सबसे पहले वो अपनी शक्ति की स्थापना करेगा, कुलीन वर्ग का समर्थन स्थापित करेगा, वास्तुकला का निर्माण करेगा, सामाजिक आर्थिक स्तर पर कार्य करेगा। इतना ही नहीं, उसे प्रजा में विश्वास दिलाना पड़ेगा कि वो उनके सच्चा हितैषी है। इसके अलावा राजा जो है वो अपने आप को ईश्वर का प्रतिनिधि भी मानेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको बतानी है अगर क्षेत्रीय राज्य की विशेषताएं आ जाएं तो। आगे चैप्टर का निष्कर्ष है। I hope so चीज़ें इस चैप्टर में जो हैं वो थोड़ी सी टफ तो हैं, लेकिन आप थोड़ा बहुत करने के काबिल हो गए हैं। किताब को अगर आप एक दो बार अच्छे से पढ़ लोगे तो चीज़ें बहुत आसान हो जाएंगी। देखो कई बार ना बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये चीज़ इंपॉर्टेंट वो चीज़ इंपॉर्टेंट। देखो ये किताब जो है ये कॉम्पिटिटिव लेवल पर भी बहुत अच्छी है। आज सिर्फ इसे इसलिए ना पढ़ें कि पेपर से एक दिन पहले हमें पेपर देना है, हमें इसे इस हिसाब से पढ़ना चाहिए कि हमें बहुत सारी चीज़ें आ जाएं। तो आशा है आप इस किताब को सिर्फ इसलिए नहीं पढ़ेंगे कि पेपर से एक दिन पहले कि पेपर में हमें बस लिखना है, आप इसे इसलिए भी पढ़ेंगे कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं या आगे आप पढ़ाई जारी रखेंगे तो ये सब चीज़ें जब भी आपको पढ़नी पड़ेंगी। तो चौथे चैप्टर में मिलते हैं आपसे विजयनगर साम्राज्य के साथ। तब तक आपके लिए बहुत, तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।